जय हिंद दोस्तों, welcome back to our channel, welcome back to Jobteria. I hope so कि आप लोग फिट एंड फाइन होंगे और अपने स्टडी को बेहतरीन तरीके से कर रहे होंगे। एक बार फिर आपके अपने चैनल में आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत करते हैं। जी हाँ दोस्तों, बहुत बहुत वेलकम है आपके अपने चैनल Jobteria परिवार में। जी हाँ दोस्तों, आपके समक्ष इस वीडियो में बहुत बड़ी एक गुड न्यूज़ लेकर उपस्थित हूँ दोस्तों, जिस चीज़ का आप लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे। I know कि आप लोग इस मोमेंट का और इस नोटिफिकेशन का, इस आवश्यक सूचना का काफ़ी समय से इंतज़ार कर रहे थे और मैंने अपने प्रीवियस तमाम वीडियो में इस बात को मैंने आपके समक्ष बताया भी था कि आपका एग्ज़ाम सहायक आचार्य परीक्षा स्थगित होगी, साथ ही साथ फिर से दोबारा फॉर्म को रीओपन किया जाएगा। तो बिल्कुल जी हाँ दोस्तों, ऑफिशियली अनाउंसमेंट आ चुकी है, ऑफिशियल नोटिस रिलीज कर दी गई है जेएसएससी की तरफ से, आवश्यक सूचना रिलीज की गई है सहायक आचार्य परीक्षा को लेकर, साथ ही साथ दोबारा फॉर्म फिल रीओपन को लेकर जो है यहाँ पे आवश्यक सूचना रिलीज कर दी गई है। तो अभी का लेटेस्ट और ऑथेंटिक न्यूज़ है दोस्तों। तो चलिए नोटिस में क्या कुछ है इस चीज़ को हम लोग समझेंगे और ये जो परीक्षा स्थगित की गई है ये अब परीक्षा कब होगी, शेड्यूल क्या कुछ नोटिफिकेशन में है, इन सभी तमाम बातों को इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम जुड़े होंगे दोस्तों तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस Jobteria परिवार का सदस्य ज़रूर बनिए, ताकि आपका कोई भी नोटिफिकेशन रिगार्डिंग सहायक आचार्य आपका जो है मिस ना हो, आप तक मिलती रहे, छोटी मोटी जो भी अपडेट हो आप तक पहुंचती रहे। तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, देख सकते हैं नोटिस में क्या कुछ है, आप देख सकते हैं लेट नाइट जो है ये नोटिस यहाँ पे रिलीज़ की गई है। आपका जो है यहाँ पे पाँच जो है आपके फेब का जो है पाँच फरवरी का जो है ये नोटिस है। यहाँ पे देख सकते हैं झारखंड प्रारंभिक विद्यालय प्रशिक्षित सहायक आचार्य संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023, आवश्यक सूचना नंबर 18। जी हाँ दोस्तों, ये पे आपके क्या कुछ नोटिस में समझते हैं, देख सकते हैं आप यहाँ पे सूरज मंडल एवं अन्य बनाम राज्य सरकार, मोतीलाल नायक एवं अन्य बनाम राज्य सरकार, ये आपका जो है यहाँ पे याचिका नंबर दायर है। और इस पे जैसे कि ये पहले भी मेंशन किया हुआ था, जिसमें सीटेड वाले को जो है आ, जो है सहायक आचार्य में, में जो है जो शामिल होने का मौका दिया गया है, जिसमें झारखंड के वो सभी कैंडिडेट जो आ, जो है अपने स्टेट टेट या फिर सीटेट क्वालिफाई हैं, उत्तीर्ण हैं, तो उनको जो है आवेदन करने का मौका दिया गया था। तो वही बात है यहाँ पे जो जिसका जो है आवेदन की तिथि उन्नीस, उन्नीस जनवरी से छब्बीस जनवरी तक जो है, जो है आवेदन फिल हुए थे, जिसमें 26 जनवरी को तो करेक्शन ही डेट दिया गया था, सिर्फ चार दिन के लिए जो है रजिस्ट्रेशन विंडो ओपन हुआ था। तो उसी का डेट यहाँ पे जो है इस पॉइंट में यही बातें सामने आ रही है। साथ ही साथ सेकंड पॉइंट को अगर समझेंगे तो इसमें ये बताया जा रहा है कि आपकी जो नियमावली में संशोधन हुआ है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि प्रीवियस वीडियो मैंने इस चीज़ को एक्सप्लेन भी किया था कि आपके नियमावली में जो है चेंजेस किया गया है, जिसमें आपका जो है ये तृतीय संशोधन है दोस्तों। आपका तृतीय संशोधन है नियमावली, ती-, ये तीसरी नियमावली है जिसमें संशोधन किया गया है। और ये संशोधन करने के बाद जो है इसमें जो आप देख सकते हैं, अब ये 2024 कहलाएगी जो संशोधित होकर नियमावली बनी है। तो ये स्कूल एवं शिक्षेतर साक्षरता विभाग नियमावली 2024 के नाम से अब जानी जाएगी। साथ ही साथ थर्ड पॉइंट आपको समझने की ज़रूरत है, इसमें आप देख सकते हैं यही काम का है दोस्तों। देख सकते हैं संशोधित प्रावधानों से अभ्यर्थियों को पात्रता पर पड़ने वाले प्रभाव की समीक्षा की जा रही है। जी हाँ दोस्तों, संशोधित जो आपका हुआ है, संशोधन जो किया गया है नियम नियोजन नीति में, तो उसमें नियमावली में तो आपका जो है आ, आपका नियमावली में संशोधन के बाद जो प्रभाव पड़ रहा है उसकी समीक्षा करने के बाद आपका जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ कि आपका जो है यहाँ पे 10 फेब को परीक्षा जो आपकी रखी गई थी प्रस्तावित, वो जो है यहाँ पे प्रतियोगिता परीक्षा का पूर्ण पूर्ण नियोजन आवश्यक आवश्यक हो गया है, मतलब इसका पोस्टपोन्ड होना ज़रूरी हो गया है। तो ये संशोधन के बाद फिर से आपका जो है यहाँ पे देख सकते हैं परीक्षा का विस्तृत कार्यक्रम उपरोक्त अनुसार नए आवेदन ऑनलाइन आवेदन प्राप्त करने की प्रक्रिया पूर्ण होने के बाद नए अभ्यर्थियों की संख्या के अनुसार परीक्षा दिवसों की आवश्यकता का आकलन कर यथाशीघ्र प्रकाशित की जाएगी। इसका तात्पर्य ये होता है कि यहाँ पर आप देख सकते हैं परीक्षा का विस्तृत कार्यक्रम जो यानी आप जो है ओपन जो है फिर से देखिए ऑनलाइन आवेदन फिर प्राप्त किए जाएंगे, यानी आपका फिर से जो है एप्लीकेशन विंडो ओपन किया जाएगा जिसमें आप लोग फिर से जो है फॉर्म को फिल कर सकते हैं। उसके बाद जो है आपको यथाशीघ्र जो है यहाँ पे देख सकते हैं इस वर्ड को, यथाशीघ्र जो है आपकी परीक्षा दिवस जो है यहाँ पे प्रकाशित की जाएगी, उसकी तिथि घोषित की जाएगी। तो यानी आपका एप्लीकेशन फॉर्म फिर से भराएगा दोस्तों, बहुत ही जल्द जो है आपका एप्लीकेशन फॉर्म यानी एप्लीकेशन विंडो फिर से ओपन होगा, फिर यथाशीघ्र आपका डेट जो है निकाला जाएगा परीक्षा का। तो बिल्कुल दोस्तों ये बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है उन सभी तमाम कैंडिडेट का जो फॉर्म को फिल ही नहीं कर पाए थे किसी कारणवश, तो बिल्कुल इस बार आप चूकिए ना। और जो नियम नियोजन नियोजन नियमावली में जो आपका जो है यहाँ पे नियमावली में जो संशोधित हुआ है उसके बाद जो अभ्यर्थी एड ऑन हो रहे हैं आ, मतलब जो एलिजिबल हो रहे हैं वो भी फॉर्म को अब फिल कर पाएंगे। इस वजह से यहाँ पे परीक्षा को पोस्टपोन किया गया, यही बात यहाँ पे बताई जा रही है। और मैं बता दूं कि आपका जो ये एप्लीकेशन विंडो ओपन होगा तो ये दो से तीन दिन ही होगा दोस्तों, इससे ज़्यादा नहीं हो सकती है। तो इस बार आप मत चूकिएगा, जल्द से जल्द जो है इसको जैसे ही ओपन होती है विंडो आपको अपना पूरा प्रोसेस कंप्लीट कर लेना है फॉर्म फिल करने का। तो दो से तीन ही दिन आपको रहने वाली है, ज़्यादा टाइम नहीं देगी जेएसएससी। और और मैं बता दूं कि ये परीक्षा जो है ज़्यादा डिले भी नहीं होगी दोस्तों, ये आपकी जो है मार्च महीने में ही हो सकती है। जैसे बीपीएससी का जो है यहाँ पे थ्री पॉइंट ज़ीरो जो शिक्षक बहाली निकाली जा रही है, जिसमें आपका पंद्रह फेब को जो है आपका नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा और जिसकी परीक्षा जो है फरवरी जो आपका मार्च में होने जा रही है। उसी प्रकार झारखंड में भी जो है आपका मार्च में ही, मार्च के लास्ट वीक में आ, मैं भी आपका बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि आपका एग्ज़ाम कंडक्ट हो जाए। तो आपको ज़्यादा समय और देखने को नहीं मिलेगा, मार्च महीने में ही प्रस्तावित होगी, चाहे कुछ भी हो जाए मार्च महीने में ही आपका एग्ज़ाम होने जा रहा है, यही मान के चलिएगा। और अपने प्रिपरेशन को अच्छे से कीजिए, क्योंकि एक बहुत गोल्डन अपॉर्चुनिटी निकल के आ रही है। और ये साल पूरी तरीके से जो है आपका जो है आपका एक तरह से बोल सकते हैं कि बहाली का ही साल है, सिलेक्शन का ही साल रहने वाला है दोस्तों। हर एक अपने स्टेट दूसरे अदर स्टेट को भी अगर देखेंगे तो आपकी वैकेंसियां देखने को मिल रही है। तो बिल्कुल ये साल जो है गोल्डन अपॉर्चुनिटी लेकर आया है सभी के लिए, तो प्रिपरेशन पे बने रहिए। साथ ही साथ टीयर थ्री का भी जो बिहार में निकल रहा है उसको भी थोड़ा बहुत अगर आप ध्यान दे पा रहे हैं तो अच्छी बात है, क्योंकि वो भी एक ह्यूज अमाउंट में आपको वैकेंसी देखने को मिलेगी। सभी सीटेड उत्तीर्ण कैंडिडेट उसमें भी फॉर्म को फिल कर पाएंगे। अगर आप टीयर टू में आ, पेपर टू अगर सीटेड क्वालिफाई हैं तो आपका बीपीएससी का जो है आप सिक्स टू एट वाले फॉर्म को फिल कर पाएंगे दोस्तों। तो उसमें भी बहुत ह्यूज अमाउंट में जो है वैकेंसियाँ निकलने वाली है। तो बिल्कुल पूरी तरीके से लग जाइए, रम जाइए और ज़रूर आपका इस बार सिलेक्शन होना चाहिए, यही ईश्वर से कामना करते हैं। तो इसी तरह के अपडेट पाने के लिए चैनल पे जुड़ जाइए दोस्तों, जस्ट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मिलते हैं इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट के साथ फिर से, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक्स फॉर वॉचिंग।